मिर्गी आने पर अक्सर लोग घबरा जाते हैं और समझ नहीं आता कि क्या करें। घबराहट में वो तरकीबें कर लेते हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए। ऐसे में मिर्गी के दौरे पड़ने पर लोगों की कैसे मदद करनी चाहिए, आइए जानते हैं हम लोकल18 के जरिए।
मिर्गी एक ऐसी बीमारी है जिसमें मरीज को बार बार फिट्स या झटके आते हैं। ये झटके के अलावा इसमें बेहोशी, गफलत भी हो सकती है। झटकों के कई प्रकार होते हैं या दौरों के कई प्रकार होते हैं। दौरे के दौरान क्या होगा ये डिपेंड करता है मरीज के ब्रेन के किस हिस्से से ये दौरा पैदा हो रहा है। वास्तव में दौरे के दौरान ब्रेन की विद्युत तरंगों में अचानक से स्पार्किंग या कुछ गड़बड़ी होती है और उस गड़बड़ी के कारण मरीज को इस तरह के फिट्स पड़ते हैं। फिट्स की समस्या बचपन से लेके बुढ़ापे तक किसी को भी हो सकती है। बचपन में इसके कारण ब्रेन की बनावट में फ़र्क होता है और एल्डरली पेशेंट में ब्रेन में कोई लकवा, क्लॉट, हेमरेज इसका कारण हो सकता है। इसके अलावा कई बार सोडियम की कमी, ग्लूकोज की कमी, अल्कोहल की मात्रा अधिक होने से भी दौरे पड़ने की रिस्क रहती है। दौरे के दौरान घबराना नहीं चाहिए। मरीज को एक करवट से लिटा देना चाहिए ताकि उसका सलाइवा वगैरह बाहर गिरे, अंदर न जाए। दूसरी बात, पेशेंट के आसपास भीड़ न लगाएं, उसकी टाई अगर पहनी है तो लूज़ कर दें। मरीज के मुंह में कुछ पानी या चम्मच या कुछ और करने की कोशिश ना करें। सारे दौरे अपने आप थोड़ी देर में ठीक हो जाते हैं। और अगर ऐसा ना हो और मरीज को बार-बार दौरे आ रहे हों या बेहोशी लंबी चल रही हो या दौरा झटका लंबा चल रहा हो तो उसको तुरंत पास के अस्पताल में ले जाएं। घबराएं नहीं। अगर मिर्गी का सतर्कतापूर्वक और विधिवत न्यूरोलॉजिस्ट की केयर में इलाज किया जाए तो मिर्गी को पूरी तरह से कंट्रोल किया जा सकता है। अधिकतर मिर्गी दवाइयों से ही ठीक हो जाती है, उसमें ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती।